स्वागत है आपका buxar खबर के समाचार बुलेटिन में। न्यूज़ बुलेटिन के मुख्य स्पॉन्सर हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक, बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। अंशुल अग्रवाल बने बक्सर के नए जिलाधिकारी 2016 बैच के हैं पदाधिकारी। डुमरांव पुलिस ने किया बाइक लुटेरा गिरोह का उद्भेदन, पाँच अपराधी गिरफ्तार। एक ही रात डुमरांव शहर में चार दुकानों में सेध मार कर चोरी, पुलिस के विरोध में लगे नारे। शहर में पुलिस ने चलाया रोको टोको अभियान, किशोरों पर विशेष नजर। एसपी ने बुलाई क्राइम बैठक, दिए आवश्यक दिशा निर्देश। आज एमपी हाई स्कूल में लगेगा mega health checkup camp, Vaman Chetna Manch का प्रयास। हेरोइन तस्करी के आरोप में जिले के दो सगे भाई गाजीपुर पुलिस के चढ़े हत्थे। दिल्ली में गूंज रहा सिद्धाश्रम बक्सर का नाम राम कर्म भूमि के तहत आयोजन। कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। अंशुल अग्रवाल बक्सर के नए जिलाधिकारी बनाए गए हैं। बीते दिन शनिवार को सरकार द्वारा जारी आदेश में 2016 बैच के आईएएस पदाधिकारी अंशुल अग्रवाल को बक्सर का डीएम नियुक्त किया गया है। यह कोटा राजस्थान के रहने वाले हैं। फिलहाल राज्य स्वास्थ्य समिति पटना के संयुक्त सचिव का कार्य देख रहे थे। 2016 बैच के अंशुल अग्रवाल की यह प्रथम पोस्टिंग है। बक्सर के निवर्तमान जिलाधिकारी अमन समीर को सारण का जिलाधिकारी बनाया गया है, जिसे छपरा भी कहते हैं। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, बीते दिन शनिवार को डुमरांव अनुमंडल की पुलिस ने लूट के तीन मामलों का उद्भेदन किया। यह जानकारी एएसपी सह डुमरांव के एसडीपीओ राज ने मीडिया को दी। उन्होंने बताया, सिमरी बगैन नवानगर इलाके में हुई लूट की घटनाओं में पाँच अपराधी पकड़े गए हैं। इनके पास से पाँच बाइकें बरामद हुई हैं, एक देसी तमंचा भी मिला है। पकड़े गए अपराधियों में दो अशोक एवं अजय यादव आरा जिले के रहने वाले हैं, तीन अपने जिले के।
क्षेत्र के अंतर्गत जिसमें नवानगर, सिमरी और बगेनगोला में तीन बाइक लूट की घटनाएँ हुई थी। चूँकि केस के सीरियसनेस को देखते हुए पुलिस अधीक्षक महोदय के के द्वारा एक टीम गठित किया गया। इस टीम ने लगातार छापेमारी और आसूचना संकलन करते हुए सर्वप्रथम सिमरी और बगेन गोला जो थाना में क्षेत्र में जो बाइक लूट की घटनाएँ हुई थी, उसमें हम लोगों ने सर्वप्रथम अजय, राहुल राय और बलिराम राय, जो कि सिमरी के ही रहने वाले हैं, और अविनाश राय और सोनू ठाकुर, इन दोनों को गिरफ्तार किया गया। इन दोनों की निशानदेही पर बाइक की रिकवरी हुई। इसमें बगेन गोला में लूटे हुए बाइक और सिमरी में लूटे हुए बाइक दोनों की हम लोगों ने रिकवरी कर ली। इसमें राकेश यादव जो कि बगेन गोला के रहने वाले हैं, उनके यहाँ से भी बाइक रिकवरी की गई है। साथ में लूटे गए दस हज़ार रुपया, जिसको दस हज़ार रुपया पूर्ण रूप से हम लोगों ने बरामद कर लिया है। नावानगर में भी एक बाइक लूट की घटना हुई थी भाटा पुल के पास में दो तारीख को। तो इस संबंध में उधर भी लगातार सघन बाइक चेकिंग हो रही थी। तो कल भाटा पुल के पास ही सघन बाइक वाहन चेकिंग में दो लड़के जो कि अभिषेक कुमार नाम है और अजय कुमार, दोनों भोजपुर जिला के रहने वाले हैं, अपने एक बाइक से गुजर रहे थे। उनके पास से बाइक चेकिंग के अभियान के दौरान उनके पास से एक कट्टा, एक फाइटर और एक चाकू बरामद हुआ। उन लोग से पूछताछ के संबंध में उन्होंने अपनी स्वीकृतता जो दो तारीख को बाइक की लूट की घटना उसी क्षेत्र में रात को तकरीबन दस बजे ग्यारह बजे के करीब हुई थी, उसमें उन लोगों ने उसमें उन लोगों ने भाटापुर के पास ही उसमें उन लोगों ने अपनी स्वीकार किया है और जो बाइक वहाँ से भी जो उस घटना में जो बाइक लूटे गए थे उसको हम लोगों ने रिकवरी कर लिया है।
बुलेटिन की तीसरी सुर्खी भी डुमरांव से जुड़ी हुई है। चोरों ने डुमरांव में आतंक मचा रखा है। शुक्रवार की देर रात अपराधियों ने गोला रोड में स्थित न्यू मार्केट की चार दुकानों में सेंध मारकर चोरी कर ली। सूचना के अनुसार गोला रोड में स्थित शाहीन सोहेब, समीम अख्तर, जिनकी जूते की दुकान है, इसके अलावा कौसर सिराज व राजू चतुर्वेदी, इन चार दुकानों में चोरी हुई है। स्थानीय लोगों ने डुमरांव पुलिस के खिलाफ वहां के व्यवसायियों ने एकजुट होकर नारेबाजी की और पुलिस मुर्दाबाद के नारे लगाए, जिसके कुछ अंश आप यहां सुन सकते हैं।
पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, इनकलाब जिंदाबाद, सुरक्षा की गारंटी दो, सुरक्षा की गारंटी दो, बार बार चोरी होना बंद करो, बार बार चोरी होना बंद करो।
बुलेटिन की चौथी सुर्खी जिला मुख्यालय बक्सर से जुड़ी हुई है। पुलिस ने रोको टोको अभियान शहर में तेज कर रखा है, जिसे आप बाइक चेकिंग अभियान भी कह सकते हैं। सूचना के अनुसार इस बार के अभियान में किशोरों पर विशेष नज़र रखी जा रही है, क्योंकि कई स्कूलों के प्राचार्यों एवं अभिभावकों ने शिकायत की है कम उम्र के नौजवान अक्सर कोचिंग इंस्टीट्यूट स्कूलों के आसपास मटरगश्ती करते दिखते हैं और फब्तियाँ कसते हैं। हालांकि आपको हम बता दें, नाबालिग बच्चे अगर बाइक चलाते पकड़े गए तो उस पर जुर्माने की राशि लगभग पच्चीस हज़ार है। हालांकि ये अभी तक सिर्फ हेलमेट का चालान भरने वाले लोग पुलिस को भला बुरा कहते हैं, लेकिन जब पच्चीस हज़ार का जुर्माना होगा तो घर वालों को भी नानी याद आ जाएगी। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, एसपी दीपक बर्नवाल ने बीते दिन शनिवार को क्राइम बैठक बुलाई।
पिछले एक माह से वे बक्सर जिले के पुलिस कप्तान का कार्य देख रहे थे। आज उनका अंतिम दिन है। जाने से पहले ही एक दिन उन्होंने जिले के सभी थानाध्यक्षों को बुलाया, जिसमें एसपी राज, डीएसपी गोरखराम आदि मौजूद थे। उन्होंने आवश्यक निर्देश दिए और सभी को इस एक माह के दौरान बेहतर कार्य के लिए बधाई भी दी। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, एमपी हाई स्कूल में आज रविवार को मेगा हेल्थ चेकअप कैंप का आयोजन किया गया है, जिसमें जिले ही नहीं प्रदेश के कई प्रमुख विशेषज्ञ चिकित्सक शामिल हो रहे हैं। वामन चेतना मंच द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम की प्रशंसा हो रही है। आप भी दोपहर दो बजे से पहले इसमें शामिल होकर स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, हेरोइन तस्करी के आरोप में जिले के दो सगे भाई गाजीपुर पुलिस के हत्थे चढ़े हैं। रेवतीपुर की पुलिस ने कोरान सराय के मुगांव गांव के रहने वाले अप्पू राय, नीरज राय को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से 603 ग्राम हेरोइन जब्त की गई है। एक स्विफ्ट कार भी इनके पास से पुलिस ने जब्त की है। अब चलते चलते बुलेटिन की आठवीं सुर्खी, बक्स दिल्ली में इन दिनों श्री राम कर्मभूमि न्यास सिद्धाश्रम अर्थात बक्सर का नाम गूंज रहा है। वहां के छतरपुर हनुमान मंदिर में राम कर्मभूमि न्यास द्वारा कार्यक्रम आयोजित है, जिसका आयोजन स्थानीय सांसद सह केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने किया है। बक्सर को आध्यात्मिक केंद्र बनाने और इसके विकास के लिए विभिन्न संगठनों के लोगों का ध्यान आकृष्ट करने के लिए यह कार्यक्रम दिल्ली में आयोजित किया गया है, जिसमें बक्सर के लोगों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी की। और चलते चलते आपके लिए एक विशेष सूचना, प्रत्येक रविवार को buxarkhabar दिव्य दर्शन कार्यक्रम प्रस्तुत करता है। इसकी कड़ी में आप देश के विभिन्न मंदिरों के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxarkhabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।